Hello friends, welcome to SF Education current affair through MCQs की सीरीज़ में आज हम अगेन इस करंट अफेयर की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए 7th November के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। तो अगर आप वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपकी किसी भी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट यहाँ से ना छूटे, ठीक है। और अच्छे तरीके से आपकी सारी चीज़ें कवर होती रहें और अच्छे तरीके से आपका करंट अफेयर पूरे, पूरे तरीके से कवर हो जाए। कोशिश करिएगा कि वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपका एक भी करंट अफेयर मिस ना हो और आपका उसका एक्सप्लेनेशन अच्छे तरीके से आपको मिल सके, ताकि अगर आपको वीडियो में कहीं पे वीडियो के अलावा अगर आप एग्जाम में जाते हैं और वहाँ पे किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसको अच्छे तरीके से अटैम्प्ट कर सके, ठीक है। तो चलिए मार्किंग स्कीम को समझ लेते हैं, फिर अपनी जो हमारी द हिंदू और पीआईबी के current Affairs हैं उसको अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। देखिए करंट अफेयर को ना छोड़ने का रीज़न एक ये भी है कि यहाँ हम केवल UPSC बस के करंट अफेयर को डिस्कस नहीं करते हैं, बल्कि साथ ही साथ जो सारे करंट अफेयर जितने भी हो सकते हैं जो आपके अदर एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं उन सभी को भी अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए बोलता हूँ पूरा वीडियो लास्ट तक देखा करें ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। मार्किंग स्कीम में यह है कि आपको छः या छः से ज़्यादा क्वेश्चन को करेक्ट करना है ताकि आप एक सेफ जोन पर रहें और आपकी जो प्रोबेबिलिटी होती है एग्ज़ाम को क्रैक करने की वो अगर 60% तक आप पास पार करते हैं वो 50% से एक्सीड कर जाती है और वहाँ पे आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है एग्ज़ाम को क्रैक हो जाने की, ठीक है। जिन बच्चे का स्कोर 8 से 10 आता है मतलब उनकी स्टडी अच्छी चल रही है, बेस्ट एवेल्यूशन कंसिडर होता है। और अगर आपका स्कोर 6 से कम आता है, लेस देन 4 से कम आता है, तो कोशिश करिए वहाँ पे देखिए कि कहाँ पे आप गलत कर पा रहे हैं, कहाँ पे आपको शायद वहाँ पे क्लैरिटी नहीं है उस क्वेश्चन के बारे में, या फिर आपको उस क्वेश्चन के बारे में नॉलेज नहीं है, तो पहले उस क्वेश्चन को पढ़िए और एक बार फिर से टेस्ट को लगाइए, फिर देखिए तो क्या आपका सही स्कोर आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने आप को इवेल्युएट करिए ताकि आपकी सारी चीज़ें अच्छे तरीके से क्लियर हो सके। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है which of the countries does not share land border with UAE, ठीक है। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट के साथ इनमें से कौन सी कंट्री जो लैंड बॉर्डर शेयर नहीं करती है? फर्स्ट है Saudi Arabia, second Oman, third Qatar and fourth है यमन। आपके ऑप्शन है, ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ट्रू लिखा है यहाँ पे, ठीक है, करेक्ट बताना है। Option A 1 2 and 3, option B 3 and 4, option C 1 2 3 and 4 and option D 1 and 3। तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, उसके बाद इसको आंसर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं होता, मैं आपको इतना समय दे नहीं पाऊँगा, इसलिए काम करा करिए, वीडियो को पॉज कर लीजिए करिए जब मैं ऑप्शन देता हूँ, ताकि आपको सारी चीज़ें की वहाँ पे क्लैरिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे यूएई को बताना आपको किससे किससे बॉर्डर शेयर करता है, सॉरी किससे बॉर्डर शेयर नहीं करता, ये पूछा है। चलिए चलो मैप को देख लेते हैं। मैप को देखने के बाद समझ में आएगा कि यूएई किस किस कंट्री से बॉर्डर शेयर करता है और किस किस से शेयर नहीं करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो मैप है यहाँ पे हमको समझ में जाएगा कि कहाँ कहाँ पे कंट्रीज बॉर्डर शेयर करती हैं। तो ये देखिए, ये हो गया आपका यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये ओमन से बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, और सऊदी अरेबिया से बॉर्डर शेयर करता है। तो किससे किससे शेयर नहीं करता, तो यहाँ पे ये यमन से बॉर्डर शेयर नहीं करता, ईरान से शेयर नहीं करता, इराक से शेयर नहीं करता है और यहाँ तक कि कतर से भी बॉर्डर शेयर नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर आएगा ये आपका रहेगा जो कतर और यमन, इन दोनों से बॉर्डर शेयर नहीं करता, मतलब B, B will be your right answer, ठीक है। तो मैप को अच्छे तरीके से देखिए, ठीक है। तो अभी ये एक बबल, ठीक है, एक टीम बबल बनाने की कोशिश की जा रही है इंडिया और यूएई के बीच, ताकि इनके बीच का जो, जो भी प्रॉब्लम्स रहती हैं, जो भी, जो भी हेल्प होती है वो अच्छे तरीके से फुलफिल की जा सके और अच्छे तरीके से इन सभी चीज़ों को समझा जा सके। तो कोशिश करिए ध्यान से समझिए इन सभी चीज़ों को, ताकि आपकी क्लैरिटी यहाँ पे बनी रहे। इसलिए ये न्यूज़ में था, इसलिए इसे ज्योग्राफी पर्सपेक्टिव से इसके ऊपर क्वेश्चन बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है leishmaniasis disease was recently in news is caused by. देखिए एक लेशिमैनिसिस एक डिसीज़ का नाम है, ये भी रिसेंटली न्यूज़ में आई थी। आपको बताना है कि ये जो डिसीज़ होती है ये किसके कारण ये स्प्रेड होता है, ठीक है। तो ध्यान से I think आपने पढ़ लिया होगा। देखिए इस तरीके इस एक आध जो एक्सेप्शनल केसेस के स्टेटमेंट होते हैं वो आपसे यूपीएससी पूछ लेती है, और यहाँ तक कि स्टेट पीसेस में भी कभी-कभी इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Option A bacteria, option B fungus, option C parasite, option D virus. तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, फिर आंसर दीजिए ताकि आपके जो क्लैरिफिकेशन है वो अच्छे तरीके से यहाँ पे मिल सके। चलो ठीक है, देख लेते हैं अब राइट आंसर क्या है। होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा, देख लेते हैं राइट आंसर क्या है, ठीक है। देखिए जो लेशिमैनिसिस डिसीज़ है ये, इसका जो राइट आंसर है आपको ऑप्शन सी पैरासाइट, ठीक है। पैरासाइट के कारण इसका जो स्प्रेड होता है ये अभी हो, मतलब इसका स्प्रेड ये जो इसकी डिसीज़ का होता है ये पैरासाइट, पैरासाइट के कारण इसका ये फैलता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कोई वायरस नहीं है, ठीक है, ना ही ये कोई आपका बैक्टीरिया है, ना ही फंगस है। तो ये सभी चीज़ों को याद रखना, ये पैरासाइट के कारण स्प्रेड होता है, जो फाउंड होता है पार्ट ऑफ ट्रॉपिक, सब ट्रॉपिक और सदर्न यूरोप में, ठीक है। तो यूरोप में अभी इस तरीके की डिसीज़ देखी गई थी, तो इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेशिमैनिसिस ये कॉज होता है ये इन्फेक्शन जो लेसेमानिया पैरासाइट्स होते हैं, ठीक है, वहाँ पे जो स्प्रेड होता है bite the infected sand flies, ठीक है। तो जो सैंड, जो सॉरी जो सैंड फ्लाइज होती है, मतलब जो रेत में जो मक्खियाँ होती हैं, ठीक है, वो जब किसी को काटती हैं तो उसके कारण क्या होता है, इस तरीके की ये डिसीज़ होती है। तो अभी इस तरीके की जो डिसीज़ है इसके काफ़ी केसेस यूरोप में देखने को मिले हैं, जो ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक और सदर्न यूरोप में, इसके कारण ये न्यूज़ में था, तो इसलिए मैंने इसके ऊपर क्वेश्चन बनाया था। तो इसलिए ये पैरासाइट जो पैरासिटिक है इसके ऊपर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये डिसीज़ कौन से कॉन्टिनेंट में या फिर कौन सी कंट्री में देखने को मिला है। तो याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो, जो आपका विसरल लेसिमैनिसिस है इसको एक नाम से और जाना जाता है, तो ये पूछ ले शायद आपको ये नाम देके पूछा जा सके, जो कॉमनली काला अजर, ठीक है, काला अजर ये पहले भी पूछा जा सकता है, ये इंडिया में इसको देखा गया था, इसको जो आपका विसरल लेशिमैनिसिस है इसी को काला अजर के नाम से जाना जाता है, और ये फैटल कर चुका है अभी तक 95% of the cases is if left untreated. अगर देखिए मतलब अभी तक जो 95% इसके फैटल मतलब अभी इसके जो केसेस हैं इसमें प्रोबेबिलिटी है कि इतने केसेस हो सकते हैं, ठीक है। तो देख लीजिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसीलिए। और ये काला अजर के नाम से अगर पूछा जाता है कि कौन से डिसीज़ को इस तरीके की होती है और ऐसे डिसीज़ कौन से कॉन्टिनेंट में और देखी गई है, तो ये यूरोप वाले जो है कॉन्टिनेंट में वहाँ पे देखी गई है, ठीक है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
देखिए मैं बहुत मेहनत से आपके लिए सारे एमसीक्यूज़ बनाता हूँ, ठीक है, और उसको अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ जहाँ तक मेरे से हो सकता है। और अगर आपको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम लगती है तो प्लीज़ पूछ लीजिएगा मुझसे। और अगर फिर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आपकी जो सारे डाउट्स है, सारे क्लैरिफिकेशन है, वो सारे अच्छे तरीके से आपको मिल सके, डाउट्स क्लियर हो सके और आपकी जो सारी प्रॉब्लम्स है वो दूर हो सके, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके फ्रेंड्स उतना शेयर करिए, ताकि हर एक छोटे से छोटे गाँव के लोगों को इस तरीके के एमसीक्यूज़ मिल सके जो प्रिपरेशन कर रहे हैं बट उनके पास सारी चीज़ें मिल नहीं पाती हैं, सारे रिसोर्सेज नहीं मिल पाते हैं, उनको एटलीस्ट कम से कम ये रिसोर्सेज अच्छे तरीके से मिल पाएँ और अगर एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो उनसे वो क्वेश्चन बन सके। सो प्लीज़ और प्लीज़ शेयर करिएगा ताकि सभी की हेल्प हो सके। चलिए थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statement with respect to long finned pilot whales. तो ये लॉन्ग फिन्ड पायलट वेल्स क्या होती हैं, इसके रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट हैं, आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट फिर करेक्ट है, ठीक है। फर्स्ट है the IUCN status of these whales are endangered, कि जो लॉन्ग फिन्ड पायलट वेल्स होती हैं इनका जो आईयूसीएन स्टेटस है, ठीक है, इंडियन यूनियन कंजर्वेशन जो नेशनल स्टेटस है, ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में इनको रखा गया है। सेकंड है these whales belongs to large species of oceanic dolphin, कि ये जो वेल्स हैं ये बिलोंग करती हैं ओशनिक डॉल्फिन की तरह, ठीक है, मतलब ये जो वेल्स हैं ये बिलोंग करती हैं large species of oceanic dolphin, तो जो ओशनिक डॉल्फिन होती हैं जो लार्ज स्पीसीज की होती है उनसे बिलोंग करती हैं। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए सबसे पहले देखो, इतना तो आप थोड़ा सा मतलब दिमाग में रखिए कि मोर देन आपको अधिकतम समय पे क्या होगा, जो स्टेटस आपको दिया रहेगा पेपर में वहाँ पे प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम होती है कि वो आपको राइट स्टेटस दे और वो आपको फिर आपको करेक्ट हो सके। लेकिन आपको वहाँ क्या लगता है कि ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है तो मे बी ये करेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो जो स्टेटस दिया जाता है वो अधिकतम समय तो जहाँ तक मैंने अभी तक देखा हूँ पेपर्स तो उनमें ये अधिकतम रॉन्ग ही होते हैं। और यहाँ पे भी जो स्टेटस है इनका कि ये जो आईयूसीएन स्टेटस है लॉन्ग फिन पायलट वेल्स का, ये एंडेंजर्ड नहीं है, है ठीक है, they were in a least concern, ठीक है, इनको लीस्ट कंसर्न स्टेटस में रखा गया है। और ये जो ठीक है, तो पहले स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है क्योंकि इनको इनका स्टेटस क्या है, ये आपका लीस्ट कंसर्न है, ठीक है, तो याद रखिएगा लीस्ट कंसर्न। सेकंड है कि these whales belongs to large species of oceanic whales, कि ये जो वेल्स होती हैं ये बिलोंग करती हैं जो लार्ज स्पीसीज होती हैं ओशनिक डॉल्फिन उनसे। तो हाँ ये बिल्कुल करेक्ट है कि जो लार्ज स्पीसीज होती है ओशनिक वेल्स की, जो ओशनिक सॉरी ओशनिक डॉल्फिन होती हैं उन्हीं से ये रिलेट करती हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाता है, ठीक है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस तरीके से जो होती है न्यूज़ पे इनके बारे में पूछ लिया जाता है कि जो लॉन्ग फिन्ड पायलट वेल है, ठीक है, जिनको ग्लोबीसेफेला मेल्स भी, मेलास भी कहा जाता है, ये लार्ज स्पीसीज है ओशनिक डॉल्फिन की, ठीक है, इंपॉर्टेंट है तो इसको याद रखिएगा। जो अगर आप प्रोटेक्शन स्टेटस देखते हैं जो साइट्स में जो conservation of international trade in endangered species of flora and fauna है, इसके इसको अपेंडिक्स टू में रखा गया है उसकी लिस्ट के अंदर, ठीक है। तो कभी-कभी साइट्स का नाम भी पूछ लिया जाता है, तो याद रखना इसका जो मैंने अभी फुल फॉर्म बताया कि साइट्स का फुल फॉर्म, और जो आईयूसीएन स्टेटस है इसका ये आपका लीस्ट कंसर्न है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। जो लॉन्ग फिन पायलट वेल्स हैं इनको और भी जाना जाता है जो because of their unusually long pectoral fins, यानी कि लॉन्ग पेक्टोरल फिन्स होते हैं इसलिए, ठीक है। ये कुछ इस तरीके की दिखती हैं, ठीक है, थोड़ा सा ब्लर इमेज है बट जो इसी तरीके की ये कुछ देखने को मिलती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to nurturing neighbourhood challenge, ठीक है। नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज क्या है, इसके रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट है, आपको बताना राइट आंसर क्या है। देखिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो थोड़ा सा फास्ट हो सकता है क्योंकि मुझे इंपॉर्टेंट काम के लिए आज के लिए बाहर निकलना है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपका कभी किसी भी दिन का वीडियो ना रुके। अगर किसी कारणवश कभी रुकता है तो उसको सेकंड डे में कवर कर लिया जाएगा, लेकिन आज मुझे थोड़ा इंपॉर्टेंट वर्क से बाहर निकलना है, इसलिए वीडियो को थोड़ा फास्ट रख रहा हूँ। आप चाहो तो सेटिंग में जाके वीडियो का जो स्पीड होता है उसको स्लो करके भी आप इसको काम चला सकते हैं, और अगर आपको इसकी स्पीड अच्छी लग रही है तो फिर अच्छा है, और देखिए फिर अगर ऐसा है तो फिर वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए पहले स्टेटमेंट को देखते हैं। This scheme is launch by child and women welfare, कि ये जो नर्चरिंग नेबरहुड चाइल्ड चैलेंज है, इसको जो स्कीम है इसको चाइल्ड एंड वुमेन वेलफेयर के द्वारा लॉन्च किया गया है। और सेकंड है this initiative will support cities to develop pilot and scale solution that enhance the quality of life of young children, their care givers and families in the public realm, ठीक है। तो ये जो इनिशिएटिव है ये सपोर्ट करेगा सिटीज़ को डेवलप करने के लिए, पायलट और जो स्केल सोल्यूशन होते हैं उनको, और इन्हेंस करेगा जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है यंग चिल्ड्रन की, जो केयर गिवर्स होते हैं जो फैमिलीज़ में, और जो केयर गिवर्स होते हैं और जो फैमिलीज़ होती हैं पब्लिक रियल्म के, जो क्षेत्र मतलब जो क्षेत्रों में जो पब्लिक फैमिलीज़ होती हैं, जो केयर गिवर्स होते हैं, उनको भी काफ़ी सपोर्ट पहुँचाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, ठीक है। तो आपको बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। देखिए समय नहीं, आप चाहो तो वीडियो को पॉज कर सकते हो, ठीक है, स्टॉप करके सोच लीजिए उसके बारे में और उसके बाद आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं सबसे पहले राइट आंसर क्या है कि जो नर्चरिंग नेबरहुड जो चैलेंज स्कीम है, इसको जो child and women welfare scheme के द्वारा इसको नहीं लाया गया है, ये आपकी पहले इसमें रॉन्ग है कि ठीक है, इसको अर्बन जो आपकी मतलब जो ministry of housing and urban affair है, ठीक है, जो वही मैं बोलने वाला था कि ministry of housing and urban affair है, उसके द्वारा इसको लेके आया गया है। सेकंड जो दिया गया है कि यस, इसमें जो दिया कि सपोर्ट करेगा सिटीज़ के डेवलपमेंट के लिए, उसके पायलट प्रोजेक्ट में और हेल्प करेगा, जो स्किल सोल्यूशन है उसको इन्हेंस करेगा, और इन सभी चीज़ों के कारण जो क्वालिटी है लाइफ ऑफ यंग चिल्ड्रन की, जो केयर गिवर्स होते हैं और जो फैमिलीज होती हैं पब्लिक रियल में, ठीक है, उनकी भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। तो सेकंड में बिल्कुल करेक्ट है। अगर आप कभी मतलब अगर एग्जाम में आपको नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज, ठीक है, अपने नेबरहुड के और ज़्यादा डेवलपमेंट के लिए कुछ आता है तो कोशिश करिए इस स्कीम के बारे में वहाँ पे लिखने का। यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाता है, option B will be your right answer, ठीक है। कुछ और चीज़ समझ लेते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Ministry of housing and urban affair के द्वारा इसको लॉन्च किया गया इस इनिशिएटिव को, जिसको नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज कहा जाता है, जो फोकस करता है शेप करने में जो सिटीज़ होती हैं वो यंग चिल्ड्रन और उनकी फैमिलीज़ के लिए, ठीक है। और इसके अंदर ये, ये ओपन करेगा स्मार्ट सिटीज़ को अदर सिटीज़ के लिए, ताकि मोर देन पाँच लाख पॉपुलेशन जिन जिन सिटीज़ की हैं और जो कैपिटल्स हैं और जो capitals of state and union territories हैं, वहाँ पे इस स्कीम को लाया जाएगा, ठीक है। तो जो भी जिस स्टेट भी जिस डिस्ट्रिक्ट की 5 लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे इसको डेवलप किया जाएगा, उन सिटीज़ का इन्हेंसमेंट किया जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी इस रेशो को भी पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to Pinaka missile. अभी रिसेंटली पिनाका मिसाइल न्यूज़ में थी, आपको बताना इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो फर्स्ट है the Pinaka is a multi barrel rocket launcher system की जो पिनाका है ये एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, ठीक है। सेकंड है it is indigenously developed by the defence research and development organisation, कि इसको indigenously defence research and development organisation जिसको डीआरडीओ कहा जाता है उसके द्वारा डेवलप किया गया है, ठीक है। मतलब ये पूरी तरीके से भारत में ही बनाई गई है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. So friends video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है, ठीक है। देखो सबसे पहले समझ लेते हैं कि ये जो पिनाका मिसाइल है अभी रिसेंटली इसका अभी एक बार फिर से सफल परीक्षण किया गया है, ठीक है। तो इसलिए न्यूज़ में था। जो पिनाका है एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, यस बिल्कुल करेक्ट है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट इस स्कीम के बारे में यही चीज़ है कि इस स्कीम को डीआरडीओ ने डेवलप किया है और साथ ही साथ जो इंडिया की इंडिजीनियसली डेवलप की गई है कि इसमें किसी भी अदर कंट्री ने हेल्प नहीं की है, पूरी तरीके से इंडिया द्वारा डेवलप किया गया है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट हो जाती है, राइट आंसर आपका option C, option C will be your right answer, ठीक है। याद रखिएगा पिनाका एम के वन मिसाइल जो है ये एक इंडिजिनियस डेवलप की गई है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है, जिसके जो अभी चेयरमैन है वो जी सतीश रेड्डी जी हैं, इनके नाम भी याद रखना, कभी कभी जो एसएससी वाले एग्जाम होते हैं वहाँ पे आपको इसके बारे में पूछ लिया जाता है। तो ये जो पिनाका है ये एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, यस बिल्कुल करेक्ट है, जिसका नेम रखा गया था आफ्टर शिवाज बो, ठीक है, जो आफ्टर शिवा बो उनके नाम पे इनका नाम रखा गया था, ठीक है। ये इन्हेंस करता है जो पिनाका एम के वन, ये इवेंचुअली रिप्लेस करेगा पिनाका एम के वन को मिसाइल को, which are currently use by regiment of the Indian army along India's frontier with China and Pakistan. तो चाइना और पाकिस्तान के लिए अगर वहाँ पे कुछ भी प्रॉब्लम्स होती हैं तो वहाँ पे जो हमारी रेजिमेंट है इंडियन आर्मी की, उनको एम के वन मिसाइल को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए क्या है, जो पुरानी वाली एम के वन है उनको रिप्लेस करेगा और उसकी जगह इसको फिर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। ये कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है। देखिए सफल परीक्षण अभी एक बार किया गया है तो बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉर के समय काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी अच्छी मिसाइल है, ठीक है, और पूरी तरीके से इंडिया द्वारा डेवलप की गई है। तो अगर डिफेंस के क्षेत्र में कुछ लिखने के लिए आता है तो आप मैं भी मैं आशा करूँगा कि आप इसके बारे में ज़रूर लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is the Shaksgam valley located. तो जो शक्सगम वैली है ये कहाँ लोकेट करती है इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। आपका फर्स्ट है नॉर्थ ऑफ बल्तिस्तान, ठीक है, जो बल्तिस्तान है उसके नॉर्थ में। सेकंड है north west of Siachen glacier, कि नॉर्थ वेस्ट जो सियाचिन ग्लेशियर का है वहाँ पे। एंड थर्ड है north east of Pangong Tso, ठीक है। तो आपको बताना है कि आखिर इसकी लोकेशन कहाँ है, कि यहाँ पे जो इसकी लोकेशन दी है उसके रिगार्डिंग कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। Option A one and two, option B two and three, option C one and three and option D all of the above. So friends video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
चलिए देख लेते हैं। होपफुली आपने वीडियो को पॉज करके सोच के इसका मैप, मैप में देखकर आंसर दे दिया होगा। सबसे पहले देखिए हम भी चल के मैप में देखते हैं, उसके बाद इसका आंसर को टिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैप धुंधला हो गया, ठीक है, थोड़ा सा आई थिंक मुझसे इमेज गलत डाउनलोड हो गई है। देखिए फिर भी इतना वो नहीं है। ये रही देखो यहाँ पे ये जो आपकी है ये सक्षम वैली है, ठीक है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये सक्षम वैली है। सक्षम वैली जो है ये गिलगित के, जिसको पूछा गया था, यस गिलगित के जो ऊपर दिख रहा है आपको, ये देखो नॉर्थ में है, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। और जो सियाचिन ग्लेशियर है तो सियाचिन ग्लेशियर के वेस्ट में और वेस्ट से ऊपर नॉर्थ में, मतलब नॉर्थ वेस्ट में जो सियाचिन ग्लेशियर की है। और यहाँ पे जो आपकी पेंगोंग त्सो लेक है आपको दिख रही है, hopefully it will be visible for you, ठीक है। तो ये जो पेंगोंग त्सो लेक है इसके ये ईस्ट में नहीं है, ये इसके नॉर्थ वेस्ट में है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट में, ना कि नॉर्थ ईस्ट में। अब देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू आंसर क्या लिखा है। देखिए सबसे पहले तो क्या ये जो लेक है सक्षम वैली जो है, सॉरी लेक नहीं सक्षम वैली जो है, क्या बल्तिस्तान के नॉर्थ में? यस बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड, क्या ये नॉर्थ वेस्ट में सियाचिन ग्लेशियर के? यस ये भी बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन क्या ये नॉर्थ ईस्ट पेंगोंग त्सो लेक के है? देखिए ये गलत है, ये नॉर्थ ईस्ट नहीं है, ये नॉर्थ वेस्ट है, ठीक है, ये नॉर्थ वेस्ट में ना कि नॉर्थ ईस्ट में। तो तीसरी स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो आपका डी भी रॉन्ग हो जाता है, सी भी रॉन्ग हो जाता है और बी भी रॉन्ग हो जाता है। राइट आंसर आपका option A, option A will be right answer, ठीक है। जितना ध्यान से मैप को देखेंगे उतना ज़्यादा आपकी क्लैरिफिकेशन दूर होती जाएगी। तो होपफुली अच्छे तरीके से आंसर देते रहिए और अच्छे तरीके से समझते रहिए, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो देखिए इसी तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, इसीलिए बोलता हूँ कि आप अपना लाइक जरूर दे दीजिए करिए मुझे, ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं लाता रहूँ, ठीक है। आपका एक लाइक मेरा काफ़ी मोटिवेशन बढ़ाता है और आते साथ लाइक कर दीजिएगा करें ताकि मुझे भी हेल्प मिलती रहे, ठीक है। और अपना स्कोर नीचे लिखना मत भूलेगा इसके बीच में, ठीक है, स्टडी को बिल्कुल भी पीछे नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the mandate of recently constituted Shashi versus Vempati committee. तो अभी रिसेंटली शशि वर्सेस वेम्पति कमेटी जो कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, इसका मैंडेट क्या है, ये किसके ऊपर, किस कारण से इसको बनाया गया था, ठीक है। Option A review guidelines on television rating agency in India, कि रिव्यू करना, रिव्यू करना गाइडलाइंस जो टेलीविजन रेटिंग एजेंसी होती है इंडिया के अंदर उसके ऊपर। सेकंड, जो क्रिमिनल लॉ रिफॉर्म्स है उनके ऊपर जो भी गाइडलाइंस होती हैं उसलिए इसको बनाया गया था। थर्ड है पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन लॉ, की जो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन लॉ उसके ऊपर इस, इस कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। एंड ऑप्शन डी है कि फाइव जी टेक्नोलॉजी रेगुलेशन करने के लिए इंडिया में उसके लिए इस कमेटी को बनाया गया था। सो वीडियो को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या, होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए जो शशि वर्सेस जो वेम्पति कमेटी है, ठीक है, इसको बनाया गया था ऑप्शन ए रिव्यू गाइडलाइंस करना, जो टेलीविजन रेटिंग एजेंसी है। देखो अभी रिसेंटली का आपने केस सुना होगा कि जो अर्नब गोस्वामी को अभी जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उन्होंने क्या कर लिया, अरेस्ट कर लिया है। जो उनका एक पुराना केस था जो ऑलरेडी बंद हो चुका था उसको रीओपन किया गया विदाउट एनी मैंडेट के, विदाउट एनी जो गाइडलाइंस उनको दिए गए और उनको डायरेक्टली क्या कर दिया गया, उनको जेल में डाल दिया गया है। तो ये लगता है कि इन्होंने क्या किया है, ये जो पुलिस की जो मान्यता होती है, जो पुलिस के जिस तरीके का वर्क होता है उसके ऊपर एक कलंक, एक स्लर देखने को मिला है, ठीक है। तो ये ऐसा लग रहा है, ऐसा देखने को मिल रहा है। और अभी हाई कोर्ट गवर जो सुबह का अभी जो मैंने पेपर पढ़ा था उसमें ये भी बताया गया था कि जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने भी कहा है कि ये जो वहाँ की जो पुलिस ने किया ये वर्क काफ़ी ज़्यादा अनरिस्पेक्टफुल है और अनटेकेबल है, तो इसको देखा जाएगा। इसीलिए ये जो गाइडलाइंस है टेलीविज़न रेटिंग एजेंसी जो इंडिया की होती है वो किस तरीके से काम कर रही है उसके ऊपर शशि वर्सेस सॉरी शशि एस वेम्पति कमेटी को बनाया गया था। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, अगर कुछ मीडिया के ऊपर लिखने के लिए आता है तो वहाँ पे आप इसको मेंशन कर सकते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ इन्फॉर्मेशन जो ब्रॉडकास्टिंग है उसने कॉन्स्टिट्यूट की थी इस कमेटी को, जिसको शशि एस वेम्पति जो सीईओ हैं प्रसार भारती के, वो इसने उन्होंने इसको क्या किया था, इसको हेड किया था, जो गाइडलाइंस देता है टेलीविज़न रेटिंग एजेंसी की इंडिया के अंदर, जिसको नोटिफाइड किया था मिनिस्ट्री ने 2014 में। इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा, ठीक है। Ministry of information and broadcasting की ये गाइडलाइन इशू करती है, ठीक है, इसके लिए कि जो भी टीआरपी होती है इसको टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट्स कहते हैं, उसके लिए इसको लाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, देख लेते रहे। यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन है हमारा, who has appointed, who has been appointed as the managing director and chief executive officer on of ONGC Videsh limited in November 2020। तो अभी किसको सीईओ बनाया गया ओएनजीसी विदेश लिमिटेड नवंबर 2020 में? देखिए इस तरीके के भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, जो आपका एसएससी हो गया, ठीक है, कभी-कभी स्टेट पीसीएस में पूछ ले जाते हैं। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि सारे प्रकार के क्वेश्चन कवर होंगे, आप बिल्कुल वीडियो को बस लास्ट तक देखिए ताकि आपके एक भी डाउट ना रहे। ऑप्शन है, option first Gurdeep Singh, second A K Gupta, third Shashi Shankar and option four Mukesh Kumar Surana. So video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं, होपफुली आंसर सोच लिया होगा। देखिए अभी जो सीईओ बनाए गए हैं chief executive, chief executive officer of ONGC Videsh limited, ये बनाया गया है ए के गुप्ता जी को, ठीक है। तो राइट आंसर आपका सेकंड है, second will be your right answer, याद रखिएगा, ठीक है। तो जो ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है इसको अनाउंस किया गया, इसके अपॉइंटमेंट किया जाएगा ए के गुप्ता को, जो मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, ठीक है, कंपनी के। जो ओवीएल है ये ओवरसीज एक arm of oil and natural gas corporation है, और जो गुप्ता है ये हैज़ बीन सर, सर्विंग करते हैं director operation of ONGC Videsh limited में, ठीक है, इसलिए इनको चुना गया है। और ये अगले तीन डिकेड्स के लिए मतलब सॉरी ये सॉरी I am sorry गलत बोल दिया। He has over 3 decades of experience of handling domestic and overseas oil and gas exploration और प्रोडक्शन ऑफ, uh, प्रोडक्शन ऑपरेशन की इनको तीन साल, तीस साल तक का एक्सपीरियंस है जो भी ओवरसीज़ और डोमेस्टिक हैंडलिंग होती है गैस एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन ऑपरेशन का, इसलिए इनको ये डायरेक्टर और सीईओ बनाया गया है। ठीक है, तो एसएससी और कभी-कभी वन लाइनर क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the book title till we win. ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल पूछे जाते हैं स्टेट पीएससी, यहाँ तक कि आपसे यूपीएससी भी डायरेक्टली फैक्चुअल क्वेश्चन इस तरीके से पूछता है। तो ये जो टाइटल है बुक का टिल वी विन, ये किस ऑथर ने इसको लिखा है? फर्स्ट है Chandrakant Lahariya, option second Gagnedeep Kang, option third Om Prakash Gupta and option fourth both 1 and 2। So video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि आखिर इस बुक को किसने लिखा है। चलो देख लेते हैं, होपफुली आपने सोच लिया होगा। देखिए तो इस बुक को जो टिल वी विन है इसको चंद्रकांत लहारिया और जो आपके गगनदीप, अ, कैंग है, इन दोनों ने मिलकर इस बुक को लिखा है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन 4 हो जाता है, मतलब बोथ 1 एंड 2 दोनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है कि चंद्रकांत लहारिया जी और जो गगनदीप कैंग है इन्होंने मिलकर इस बुक को जो till we win will hit the stand in November 2020 में इसको लाया जाएगा। ठीक है, मतलब अभी लाया गया है, इसी बुक को इनकी इनके ऑथर हैं। It has been co written, इसको को रिटन किया गया है जो लीडिंग पब्लिक पॉलिसी और जो हेल्थ सिस्टम है उसके ऊपर, और जो एक्सपर्ट हैं जो चंद्रकांत लहारिया और जो रिनाउंड वैक्सीन रिसर्चर एंड जो वायरोलॉजिस्ट हैं गगनदीप कांग के द्वारा। ठीक है, तो अगर हेल्थ और हेल्थ सिस्टम के ऊपर कुछ, अ, इंपॉर्टेंट लिखने के लिए आता है तो आप इसको टिल वी विन ये बुक का नाम वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, और ये it will be definitely account of India's fight against COVID nineteen के लिए। ठीक है, तो ये कोविड नाइन्टीन में जिस तरीके की जो प्रॉब्लम चल रही है उनके रिड ऑफ के लिए भी इस बुक में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई हैं। तो हेल्थ सिस्टम के लिए है तो मैंशन कर जरूर करेगा अगर मेन्स में कुछ पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का अंतिम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कि when is the international day for preventing the exploitation of the environment in war and arm conflict observe, कि अभी कब इंटरनेशनल डे फॉर प्रिवेंटिंग करना और जो एक्सप्लॉयटेशन ऑफ एनवायरनमेंट इसको किस तरीके से एक्सप्लॉयट हो रहा है उसको बचाने के लिए वॉर में, और जो आर्म कन्फ्लिक्ट, आर्म कन्फ्लिक्ट को आर्म मतलब जो आर्म का कन्फ्लिक्ट होता है, ठीक है, जो वॉर में जो भी आर्मेशन कन्फ्लिक्ट होता है उससे बचने के लिए अभी इंटरनेशनल डे सेलिब्रेट किया गया है, तो ये किस दिन सेलिब्रेट किया है? ठीक है, फर्स्ट है 3 नवंबर, सेकंड फोर्थ नवंबर, third fifth November and fourth six November. So video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन जो 4 है कि ऑप्शन 4 आपका राइट आंसर है। 6 नवंबर को जो इंटरनेशनल डे फॉर प्रिवेंशन, जो prevention the exploitation of the environment in war and arm conflict, कि आर्म कन्फ्लिक्ट को रोकना और जो एक्सप्लॉयटेशन जो होता है एनवायरनमेंट का, ठीक है, वो उसको प्रिवेंट किया जा सके वॉर के समय, तो इसलिए 2001 से इस डे को छः नवंबर को, 6 नवंबर को मनाया जाता है, जिसको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने क्या किया था, मान्यता दी थी। तो ये डे ऑब्जर्व किया जाता ताकि रेज की जा सके awareness about the protection of the environment and ecosystem.
इन एनी सर्कमस्टेंसेस, किसी भी प्रकार के सर्कमस्टेंसेस में आप एनवायरनमेंट और इकोसिस्टम को नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, तो इसलिए इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 10 इंपॉर्टेंट current affairs. होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क अपना जो, जो, जो उसका अपने जो भी जितने भी आपके नंबर आए हैं उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा, ठीक है, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है, आप किस तरीके से स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो शेयर कर, इसको जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे, और आप अपना लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दीजिएगा और उस घंटे को ध्यान से देखिए कि वो बेल आइकन का ऑल नोटिफिकेशन आपका ऑन है कि नहीं ऑन है, अदरवाइज़ आपका जो नोटिफिकेशन है वो छूट जाएगा। चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, have a good day.